मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहाँ एक व्यक्ति को अजगर ने दबोच लिया बताया जा रहा है कि व्यक्ति शौच करने गया था वह जाडियों के पीछे बैठा था तभी घात लगाकर करीब 16 फुट लंबे अजगर ने उसे दबोच लिया व्यक्ति जट पटाता रहा लेकिन अजगर ने उसे नहीं छोड़ा जान मुश्किल में फंस्ती देख व्यक्ति ने तुरंत जोड़ जोड़ से चिलाना शुरू किया मामला जबलपुर के कल्यानपुर गाव का है यक्ति पर अजगर अपना शिंकजा कस्ता जा रहा था शक्स चिलाया कि कोई मेरी जान बचा लो शोर सुनने के बाद मौके पर आसपास के लोग पहुँचे वहां का नजारा देख सभी लोगों के होश उड़ गए ग्रामीनों ने लाठी डंडों से हमला किया लेकिन अजगर ने शक्स को नहीं छोड़ा इसके बाद युवक ने चारो तरफ से अजगर पर ताबड तोड लाठीयों से वार किया कुछ देर बाद अजगर ने जब दम तोड़ा तो उसकी शक्स पर पकड़ धीली पड़ी अजगर के शिंकजे से छूटने के बाद शक्स ने राहत की सांस ली अजगर की पकड़ से छूटने के बाद शक्स ने बताया कि अजगर ने पैरों और गले में फंदा लगा दिया था उधर घटना का एक विडियो भी इंटरनेट मीडिया पर वाइरल हो रहा है घटना की जानकारी भी वन विभाग को दे दी गई है कहां जा रहा है कि ग्रामीनों ने जान बचाने की खातिर अजगर को मारा है इस वज़े से उन पर कोई कारवाई नहीं होगी DFO रिशी मिश्रा ने कहां की मामला संग्यान में है वन्य प्राणी संग्रक्षन अधिनियम 1912 की धारा ग्यारह दो के मताबिक अगर किसी व्यक्ति की जान बचाने की खातिर वन्य जीव पर हमला या उसको मारा जाता है तो ऐसे मामलों में किसी पर आपराधिक मामला दर्ज नहीं किया जाता है अजगर का नियमों के मताबिक अंतिम संसकार कर दिया गया है